नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता दरबार न्यूज और मैं आपके साथ ज्योति राघव। होली को भारतीय संस्कृति में एक महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है। यह पर्व हिंदू परंपराओं में विशेष महत्व रखता है और वर्ष में एक बार मनाया जाता है। होलिका उत्सव का आयोजन चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन किया जाता है। इस उत्सव के मुख्य त्योहार में लोग अपने घरों के सामने होलिका दहन का आयोजन करते हैं। इस रस्म के दौरान लोग मानते हैं कि उनके घर का सभी दुख और दुर्भाग्य धुल जाए और उनके जिंदगी में सुख, समृद्धि और शांति हो। होलिका उत्सव का उत्साह और रंग वाला उत्सव भी लोगों के द्वारा उत्साह से मनाया जाता है। इस दिन लोग रंगों से खेलते हैं, गाने गाते हैं और मिठाइयों का सेवन करते हैं। इसी के चलते जयपुर के गोविंद देव जी मंदिर में, श्री खोले के हनुमान जी मंदिर में और सीताराम मंदिर में होली का उत्सव मनाया गया। इसी के साथ ही होली के रंगों में रंगे गोकुल धाम के मंदिरों में भी धूमधाम का होली का उत्सव मनाया। यहाँ पर बरसाने की लठमार होली से लेकर रास लीला और बड़े बड़े रंगीन उत्सवों में मंदिरों में धूमधाम मचाई। गोविंद देव जी मंदिर में मंगलवार को होली का उत्सव के तहत बरसाने की लठमार होली खेली गई। कार्यक्रम में साठ कलाकारों ने मिलकर लठमार होली के दृश्यों का साकार किया। श्रद्धालुओं ने भजनों पर जमकर नृत्य किया और कलाकारों ने रासलीला की प्रस्तुतियां दी। वहीं श्री खोले के हनुमान जी मंदिर में लठमार होली के बाद रासलीला का आयोजन किया गया। कलाकारों ने श्री राधा कृष्ण की रासलीला प्रस्तुत की और साथ ही आध्यात्मिक भजनों की गायन की। सीताराम मंदिर में भी होली का उत्सव मनाया गया, जहां पर राम और सीता ने धूमधाम से होली खेली। कलाकारों ने ठाकुर जी के पद सुनाए और मंदिर में उद्घाटन में बड़ी भागीदारी की। किशनगढ़ के संत नागिरदास ने गोकुल धाम की नववधु के मुख से होली की धमाचौकड़ी का वर्णन किया गया। इसमें गोकुल गांव के हरिवारे और हुरियाने की लठमार होली का जिक्र था, जो खास रूप से इस गांव की परंपरा है। होलिका उत्सव के इन उत्सवों में मंदिरों ने रंग भरे और भक्तों को आनंदित किया। इस साल का होली उत्सव भी धूमधाम से मनाया गया, जिसमें लोगों को एक अद्वितीय अनुभव प्रदान किया गया। जनता दरबार न्यूज में फिलहाल के लिए इतना ही।